थ्रिप्स कीट की समस्या एक बहुत बड़ी समस्या है और ख़ास तौर से गर्मियों में हम जो फसल बोते हैं उसमें समस्या बहुत देखने को मिलती है, चाहे सब्जियाँ हों, चाहे हमारी दलहनी फसलें हों। और ख़ास तौर से आजकल जो गेहूँ के बाद मूंग की फसल बोई जाती है उसमें थ्रिप्स की समस्या बहुत देखी जाती है। और ये थ्रिप्स इतने छोटे होते हैं कि हम इसको देख नहीं सकते। और कीड़े जो होते हैं, कीट थोड़े बड़े होते हैं और उनका आक्रमण हम फसल में देखते हैं और उन्हें हम पहचान लेते हैं। लेकिन ये कीट इतने छोटे होते हैं कि जब इनका असर फसल पे हो जाता है तब ये कीटों की पहचान हमें पड़ती है और तब हमें पता चलता है कि इसमें थ्रिप्स बहुत ज़्यादा लग गया है। और ये थ्रिप्स क्या करते हैं कि पत्तियों का रस चूसते हैं, तनों का रस चूसते हैं। और रस चूसने से क्या होता है, जो उसकी कोशिकाएं हैं वो अपना काम करना बंद कर देती हैं और उनके अंदर जो फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है वो नहीं हो पाती है। पत्तियां छोटी रह जाती हैं और पत्तियां मुड़ने लगती हैं, संकुचित हो जाती हैं, उनकी कर्लिंग होने लगती है और पौधे का विकास रुक जाता है। अगर हम मूंग की फसल को देखें तो उसके फूलों के अंदर ये रहते हैं, उनके पराग कणों का रस चूस लेते हैं और इससे जो बहुत बड़ी समस्या होती है फ्लावर ड्रॉप की, फूल गिरने लगता है और फलियां बहुत कम बनती हैं, बनती हैं तो छोटी बनती हैं और बीज बहुत छोटा रह जाता है। ये समस्याएं मूंग में बहुत ज़्यादा हैं। अगर हम दूसरे फसलों की बात करें, सब्जियों की बात करें तो उसमें भी पत्तियां मुड़ जाती हैं और फूल जो फूल निकलते हैं उसमें ये अटैक करते हैं और फ्लावर ड्रॉप की एक बहुत बड़ी समस्या बनी रहती है। और इसकी पहचान हम ऐसे देख सकते हैं कि जब पत्तियों से रस चूसते हैं तो पतली सी धारियां पत्तियों पे बन जाती हैं, वाइट स्ट्रीक्स बनती हैं और ये पत्ती की निचली सतह पे रहते हैं। तो ये अगर हम समय से कंट्रोल ना करें तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। खास तौर से इस समय जो मूंग की फसल बोई गई है गर्मी के सीजन में, उसमें बहुत ज़्यादा इसका अटैक देखा जा रहा है। और ऐसी स्थिति में अटैक ज़्यादा हो और ड्राई कंडीशन और हो जाए, सिंचाई उसे ना मिले, तो ये अटैक और बढ़ जाता है और इतना ज़्यादा हो जाता है कि फिर हमें उपज नहीं मिल पाती। इसलिए हमें इसका तुरंत नियंत्रण करना जरूरी है। आज मैं इसी पर चर्चा करूंगा और यहाँ मैंने कुछ दवाइयां लिखी हैं, आप उनमें से किसी एक दवाई का प्रयोग कर सकते हैं और इसका तुरंत ही आप कंट्रोल करें, क्योंकि ये बहुत तेजी से फैलता है और पूरी फसल में फैल जाता है। इसके कीट बहुत छोटे-छोटे होते हैं, बहुत संख्या में होते हैं, इसलिए इसका समय से कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। जो मैं दवाएं बता रहा हूं आप इसको नोट कर सकते हैं। यहां मैंने पहले जो लिखा है एक नंबर पे थियोमेथोक्सॉम, ये जो केमिकल है और बाजार में किस नाम से मिलता है वो मैंने नीचे लिखा है। तो थियोमेथोक्सॉम जो दवा आती है आपको देखना है, ये डब्ल्यू जी में मतलब ग्रेनुअल्स में दानों में आती है और एक दवा सीड ट्रीटमेंट के लिए भी आती है, वो हमको बुआई के समय सीड ट्रीट करके बोना चाहिए। लेकिन अब खड़ी फसल है तो हमें ये डब्ल्यू जी है इसका प्रयोग करना है। और मात्रा कितनी है, जीरो दशमलव दो ग्राम प्रति लीटर, मतलब आपको एक लीटर में जीरो दशमलव दो ग्राम की दर से मिलाना है, मतलब दस ग्राम में, सॉरी दस लीटर में दो ग्राम ये दवा मिलानी पड़ेगी। तो एक टंकी में अगर आप दस लीटर पानी ले रहे हैं तो आप दो ग्राम दवा मिलाइए और इसको छिड़किए। जो आपको छिड़कना है वो आपको पानी की मात्रा 200 लीटर प्रति एकड़ रखनी चाहिए और फसल पूरी कवर हो जाए, क्योंकि कीड़ा बहुत छोटा है, पत्ती का भीगना जरूरी है। तो पानी की मात्रा जो है 200 लीटर एक एकड़ के लिए पर्याप्त रहती है। मात्रा का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। जीरो दशमलव दो ग्राम है, मतलब आपका 10 लीटर में ये दो ग्राम दवा घोलनी है। बाजार में किस नाम से आती है, क्योंकि जब हम ये ट्रेड नेम बताते हैं, ये सॉरी ये केमिकल जब हम नेम बताते हैं, ये इस नाम से किसान भाई पहचान नहीं पाते, क्योंकि कंपनियाँ बाजार में अपना प्रोडक्ट कई नाम से उतारती हैं, जिसको हम ट्रेड नेम कहते हैं। तो हमको ट्रेड नेम भी पता होने चाहिए। तो वो ये मैंने जितने ट्रेड नेम मेरे को मिले वो मैंने यहाँ नोट किए, ये अलग-अलग कंपनी के नाम से होते हैं, क्योंकि किसान भाई जो देखते हैं वो ट्रेड नेम पे देखते हैं, क्योंकि केमिकल नेम बहुत छोटा-छोटा लिखा होता है और कंपनी अपना ट्रेड नेम बड़ा लिखती है। वो आपके क्षेत्र में यही दवा अलग-अलग नामों से मिल सकती है। अब जैसे एक्टारा के नाम से मिलती है, गिल्टारा है, कवर है, अनंत है, रिनोवा है, क्लिक है, एक्स्ट्रा सुपर है, ये अलग-अलग कंपनियाँ हैं, आप इनमें किसी एक का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप ये थियोमेथॉक्साम का प्रयोग नहीं कर रहे हैं तो इथियोन 50 ईसी में दवा आती है। ईसी मतलब इमल्सिफाइड कंसंट्रेट है, मतलब ये लिक्विड में आती है। और ये आपको प्रयोग करनी है तीन दशमलव दो मिलीलीटर एक लीटर पानी में, मतलब 10 लीटर पानी में आपको ये 32 मिलीलीटर दवा घोलनी है, इसकी मात्रा ज्यादा है। तो ये इस दवा का प्रयोग कर सकते हैं। बाजार में जो मिलती है ट्रेड नेम है मिटॉफ है, मुखिया के नाम से आती है, टेफेथियन के नाम से आती है। तो आप इन दवा का प्रयोग कर सकते हैं, किसी एक दवा का प्रयोग कर सकते हैं। ये काफी इफेक्टिव है, खासतौर से ये मूंग बीन के लिए जो थ्रिप्स की समस्या आ रही है उसके लिए ये दवा मैं ये बता रहा हूं। और दूसरी उसमें प्रयोग कर सकते हैं आप थ्रिप्स के कंट्रोल के लिए। और इस अगर आप ये प्रयोग नहीं करना चाहते हैं, नीम बेस्ड प्रोडक्ट यूज करना चाहते हैं, तो नीम सीड कर्नल एक्सट्रैक्ट, मतलब जो नीम के बीज का जो हम अर्क बनाते हैं, पांच प्रतिशत वाला अर्क जो बनता है, उसकी मात्रा आप एक लीटर पानी में पचास मिलीलीटर घोलिए और उसका प्रयोग कीजिए और छिड़किए फसल में। तो इससे भी हमारा ये ऑर्गेनिक है, इसके आप कंट्रोल कर सकते हैं, इसमें कोई रसायन ऐसा नहीं है जो नुकसान पहुंचाए। इसी तरह से नीम ऑयल जो आता है तीन हजार पीपीएम का, मतलब जीरो दशमलव तीन प्रतिशत का है, ये प्रतिशत में जीरो दशमलव तीन प्रतिशत है। इसको मैं लिख देता हूं, और पीपीएम में तीन हजार पीपीएम है। तो जीरो दशमलव तीन प्रतिशत का जो ऑयल है ये आप बीस एम एल, तीस एम एल, चालीस एम एल मिलीलीटर एक लीटर पानी में घोल करके स्प्रे कीजिए। और ये स्प्रे आप शाम के समय करें तो सही रहेगा, खासतौर से इनके स्प्रे। और या तो सुबह कर लीजिए स्प्रे या शाम को कीजिए, तेज धूप में मत कीजिए। और एक स्प्रे से लगभग ही कंट्रोल में नहीं आ पाते क्योंकि इनकी संख्या बहुत ज्यादा होती है, तो दूसरा स्प्रे करीब आप एक हफ्ते के बाद से लेकर दस दिन के बाद कर सकते हैं। और जब मूंग में फूल निकल रहा होता है, 25, 30, 35 दिन बाद फूल आ रहा है, फलियां बनने की तैयारी हो रही, तभी इनका बहुत ज्यादा अटैक होता है। हालांकि किसी भी फसल में जैसे ही पत्तियां निकलती हैं ये अपना अटैक शुरू कर देते हैं, दो पत्ती हो, तीन पत्ती हो, और पत्तियां डिफॉर्म हो जाती हैं और फूल झड़ने लगता है और आप इस बात को समझ नहीं पाते, समझने में बहुत देर लग जाती है। तो आप अपने खेत का निरीक्षण कीजिए, पत्तियों में सफेद सी धारियां पड़ रही हैं और पत्तियां संकुचित हो रही हैं, तो आप समझ जाइए, पीछे का उठा के देखिए, पत्ती को देखिए, तो आपको बहुत ध्यान से देखेंगे या पत्ती को झाड़ेंगे या फूल को झाड़ेंगे आप, तो वो थ्रिप्स आपके हाथ में आएंगे, उंगलियों में लगेंगे, तब आप उसको पहचान सकते हैं। तो थ्रिप्स को पहचानना जरूरी है। खासतौर से ये मूंग में बहुत बड़ी समस्या आ रही है, फलियां नहीं बन पा रही हैं, आपको अच्छी उपज लेनी है, मूंग ही नहीं कोई भी फसल हो उससे अच्छी उपज लेनी है, तो इसका कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। तो आप किसी एक दवा का प्रयोग कीजिए और एक छिड़काव से अगर समस्या नहीं खत्म हो रही है तो आप दूसरा छिड़काव एक हफ्ते बाद या दस दिन बाद कर सकते हैं। तो आज की मेरी यही चर्चा थी कि थ्रिप्स का कंट्रोल हम कैसे करें। आशा है ये आपको समझ में आया होगा, आप इसको उतार सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इन वीडियोस को शेयर करें, क्योंकि मेरा उद्देश्य यही है किसानों तक सही जानकारी पहुंचे ताकि उसका लाभ वो खेती में ले सकें। इसके लिए मैंने कृषि किसान प्लेलिस्ट बनाई है। मैं डॉक्टर Amit Bhatnagar पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में सस्य विज्ञान विभाग में प्राध्यापक के पद पर कार्यरत हूं और मेरा यही प्रयास है, रिसर्च फाइंडिंग्स जो हैं, जो हमारी फाइंडिंग्स आ गई हैं, जो सही चीजें हैं खेती की, वो किसानों तक पहुंचे। तो इसके लिए आप कृषि किसान प्लेलिस्ट देखिए और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।